क्वेशन पर 15 exercise 11.1 का क्या है क्वेशन ? A & B can do a piece of work in six days. A & B जो है एक काम को छे दिन और चाल दिन में करता है. A started the work and worked for two days. A जो है काम को start करता है पहले और दो दिन तर गाम कर लेता है. फिर B अगर join करता है उस काम को खतम करने के लिए. तो find the total time taken to complete the work. तो हमको बताना है time कितना लेगा A & B दोनों काम को खतम करने के लिए. तो हमको पता है कि work कितना हो रहा है एक दिन में A के दोरह है? तो work done by A in one day. एक दिन में work कितना खतम कर रहा है? एक दिन में कर रहा 1 by 6 work. 1 by 6 कर रहा है. तो 2 दिन में work कितना करेगा? करने हैं है मतलग करके यह ना काय Cassandra भूझ ना काम हो चुका है अगर टॉटल काम कितना है और टॉटल काम जो है टॉटल वक कि दियुकर है मने चले हम लोग इस अब एक व्यान का में से वन यहां थी काम हो चुका है वारप लिफट कितना ऊगोगे दरफोर वरक लेफट यsigung-1-1-13 थाद इकला टोटल काम ले लिये तो वाग इतना लेफट वागे-102 माइसना निदर टुबाइ-102-102-102-102-102-102-105-107-104-102-102-202-102-105-102-104-103-105-104-108-102-102-104-105-104-105-106-102-108-102 एक दिन में वो निकालते है work done by B in one day एक दिन में B कितना काम करेगा एक दिन में B काम करेगा one by four so total work कितना करेगा A और B एक दिन में total work done by a and B is equal to one by six total काम कितना करेगा मुइनाः इकटा इ TON कम करे तैट इक दिन में कर ले रहा एक दिन में कितनाक करता इन가지 है 5 दिन में। फाइब्ई। चाम कर रहा है चांद हिए बला करेगा है घृइफ 25 क्यों कर Adventure करेगा हम दिए फाइब धाइब त्वेग्ट वर्क डन इन वन डेइ ऐक दिन कर रहा आ है फाइब डिए काम कर रहा है so two by three work कितना करेगा therefore therefore two by three work done in कितना करेंगे two by three multiplied by 12 by five that is three three fours are 12 four two eight eight by five मतलब की eight by five days उसको लगेगा two by three work खतम करने में तो हमको बता है two by three work कितना दिन में तो भाई three work जो है वो कितना कमें हो राइड बाई फॉट रख चाम 8 by five days में जो बचा हुआ था जो बचा था एक्साल टो आब ले चुक युख डैइस ने पहले तो तो दुरों को प्लस करतेंगे, that is equal to 5, 8 plus 5 to the 10, that is equal to 18 by 5 days, तो कितना होगे टोटल, 18 by 5 days हमारा answer हो गया, मतलब टोटल टाइम कितना ले रहा है, टोटल टाम ले रहा है, 18 by 5 days, I hope this question is understood to you.